नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम मटर paneer ka jhol बनाएंगे। ये झोल आप गर्मा गर्म पराठे के साथ खाएंगे, बहुत अच्छा लगता है। इसे सूप के रूप में भी पिया जा सकता है। तो आइए मटर paneer ka jhol बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक तिहाई कप हरे मटर के दाने लिए हैं, सौ ग्राम पनीर लिया है, तीन टमाटर, लगभग ढाई सौ ग्राम टमाटर हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च। ये हमने एक हरी मिर्च ली है, बहुत तीखी मिर्च है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो दो हरी मिर्च ले सकते हैं। दो तीन टेबल स्पून हरा धनिया बारीक कटा हुआ, दो टेबल स्पून तेल, एक पिंच हींग, आधा छोटी चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक या स्वादानुसार नमक ले लेंगे और एक छोटी चम्मच देसी घी। तो मटर paneer ka jhol बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और भूनेंगे। पनीर को हमने काट कर तैयार कर लिया, अब हम इसे भूनेंगे। तो कढ़ाई में हम तेल डाल देते हैं। तेल गरम होने पर ये पनीर के टुकड़े तेल में डाल देंगे और इन्हें पलट पलट कर हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। और जब तक हमारे पनीर इधर तल रहे हैं, इधर हम ये टमाटर बड़े बड़े काट के और अदरक को भी बड़े टुकड़ों में काट के मिक्सर से एकदम बारीक मसाला पीस कर तैयार कर लेते हैं। तो टमाटर को हम बड़े टुकड़ों में काट लेते हैं ताकि ये मिक्सर में आसानी से पिस जाए। और ये अदरक को भी हम छोटे टुकड़ों में कर लेते हैं ताकि ये भी अच्छे से पिस जाए। और मिर्च को दो टुकड़े कर देते हैं। और ये जो हमने टमाटर अदरक मिर्ची काट के रखे हैं, इन्हें बारीक पीस कर तैयार कर लेते हैं। जार में डाल देते हैं टमाटर और अदरक को।
ये टमाटर हमने बारीक पीस लिए, प्याली में निकाल देते हैं क्योंकि अभी हमारे पास थोड़े से और टमाटर अदरक हैं, उन्हें भी डाल करके इसी तरीके से पीस लेंगे। इधर हमारे पनीर को हम देख लेते हैं क्योंकि पनीर नीचे से हल्का ब्राउन हो गया है, तो इन्हें हम पलट देते हैं। आग हमने पनीर सेकने के लिए एकदम धीमी रखी है क्योंकि तेज आग पर पनीर जल्दी से जल जाता है। और दूसरी साइड से भी पनीर को इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने देते हैं। पनीर दोनों ओर से गोल्डन ब्राउन सिक गया है, इसे हम निकाल लेंगे। गैस मीडियम कर देते हैं। तेल पूरा कढ़ाई में बचा हुआ है, पनीर सिकने में बिल्कुल तेल नहीं लगता, लेकिन तेल डालना ज़रूरी है कढ़ाई में। तो ये हमने जीरा डाल दिया, हींग डाल दी, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मसाले को बिल्कुल हल्का सा भुना। इसके बाद हमने ये पिसा हुआ मसाला डाल दिया। अब हम मसाले को बीच बीच में चलाएंगे और तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाला अच्छे से ग्रीजी ना दिखने लगे या मसाले से तेल अलग ना होने लगे। तो हम मसाले को भूनकर तैयार करते हैं। लाल मिर्च भी डाल देते हैं। ये मसाला हमारा आधा आधा भुन गया है, अभी पूरी तरीके से नहीं भुना है। और अब हम इसमें ये मटर के दाने डाल देंगे। मसाला भी भुनता रहेगा और साथ में ये मटर भी नरम होकर तैयार हो जाएंगे। इन्हें चला देते हैं अच्छे तरीके से और मटर और मसाले को एक साथ भुनने देते हैं। हम इसे ढक देते हैं। आग थोड़ी सी मीडियम रखेंगे, लो मीडियम, और बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। मसाले को चेक करते हैं, मसाले को चला देते हैं। मसाला भून करके तैयार हो गया है और मटर भी नरम हो गए हैं। आपने दबा कर देखें, मटर दब रहे हैं। अब हम इसमें दो कप या ढाई कप पानी डाल देंगे और अब ये पनीर भी डाल देंगे जो हमने तल के रखा है।
और झोल को ढक देते हैं ताकि जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। नमक भी डाल देते हैं, अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं चला करके। अब झोल में उबाल आने देते हैं, तो इसे हम ढक करके पका रहे हैं। झोल में उबाल आ गया है, गैस कम कर देते हैं और गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया मिक्स कर देते हैं और झोल को ढक कर के धीमी आंच पर पाँच छः मिनट तक पकने देते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा झोल भी बन करके तैयार हो गया है। गैस बंद कर देते हैं और झोल को प्याले में निकाल लेते हैं। मटर पनीर के झोल में घी हम ऊपर से डालेंगे, इसका बहुत अच्छा स्वाद आता है। और थोड़ा सा धनिया डाल करके गार्निश कर देते हैं। मटर paneer ka jhol बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छा झोल बना है। और मटर पनीर के झोल को चपाती, पराठे या पूरी के साथ में परोस सकते हैं। पराठे और पूरी के साथ में मटर paneer ka jhol बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये झोल हमने मटर पनीर का बनाया है। हम पनीर का भी झोल अलग से बना सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से। पनीर को हमने तला था और फिर मसाला भुना, तो हम उसमें मटर नहीं डालेंगे, सिर्फ पनीर डालेंगे तो वो paneer ka jhol हो जाएगा। और तीसरा, हम सिर्फ matar ka jhol बनाते हैं, वो आप हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं। मटर paneer ka jhol या paneer ka jhol या matar ka jhol सर्दी के मौसम में स्पेशली बना करके खाया जाता है, क्योंकि गर्मा गर्म झोल जो सूप के रूप में भी पिया जाता है बहुत अच्छा लगता है। और इतना मटर paneer ka jhol परिवार के तीन चार सदस्यों के लिए पर्याप्त है। आप मटर paneer ka jhol बनाइए, खाइए और अपने अनुभव निशा मधुलिका डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।